किसान भाइयों, इस समय जो आप देख रहे हो, आज भी हमारे काफ़ी किसान भाई इस तरीके से यूरिया खाद डालते हैं अपने खेत में। और बेड वाली विधि से अगर आपने आलू बोया है तो इस तरीके से खाद डालना काफ़ी सही नहीं है, क्योंकि आपका जो आलू है पूरी तरह खाद नहीं ले पाता है। इसके कारण भी हम बताएँगे और साथ में बताएँगे कि इसका सही तरीका क्या है। तो इस समय जो आप देख रहे हो, इस तरीके से जो हम खाद लगाते हैं, ये सिंगल लाइन वाली जो गुल होती है उसमें तो कहीं तक माना जाता है कि सही है, लेकिन डबल लाइन वाली या तीन लाइन वाले जितने बार बेड होते हैं, अगर उनमें हम इस तरीके से जब खाद डालते हैं तो आधा खाद बेड पे और आधा खाद नीचे नालियों में पहुँच जाता है। और जो बेड पे जो ऊपर खाद रह जाता है उसको हमारा पौधा अच्छी तरह नहीं ले पाता है, या इसमें हम जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स डालते हैं वो भी अच्छी तरह नहीं ले पाता है। तो इस प्रकार अगर आप खाद डालते हो तो आपका पौधा अच्छी तरह ना लेने की वजह से ग्रोथ अच्छी तरह नहीं कर पाता है। आ, लेकिन आपने ये भी देखा होगा कि काफ़ी जगह जो हमारे बेड पे खाद रह जाता है उसकी वजह से जड़ गलन का भी काफ़ी असर आता है या शिकायत देखी जाती है। तो इस प्रकार जब आप पहला पानी दे देते हो खाद लगाने के बाद, तो आपने देखा होगा जब आप पानी देते हो तो आपकी नमी ज़्यादा से ज़्यादा पौधे के ऊपरी भाग के कुछ हिस्से तक ही पहुँच पाती है। बीच में काफ़ी जो जगह है बेड वाली विधि से आलू बोए हैं आपने तो खाली रह जाते हैं। उस वजह से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ऊपर आपके बेड पे खाद पड़ा रह जाता है, जिसकी वजह से आपका पौधा नहीं ले पाता है। लेकिन इसका सही तरीका क्या है, और आप इस समय जो देख रहे हो इस तरीके से हम अपना खाद देते हैं और इसमें क्या फ़ायदा क्या नुकसान है इसमें मैं बताना चाहूँगा। जब भी हम इस तरीके से खाद देते हैं तो ज़्यादातर खाद हमारा 100 परसेंट खाद या 90 परसेंट खाद जाता है नालियों में, और नालियों में जब हम पानी देते हैं तो वो आपका खाद पूरी तरह पौधा ले लेता है। लेकिन इस तरीके से खाद देने के लिए आपको पहले खाद देते हैं, बाद में पानी लगा देना चाहिए तुरंत। काफ़ी अच्छी रिजल्ट आते हैं और काफ़ी अच्छा असर भी करता है। ये खुद प्रैक्टिकल के साथ हमने देखा है। और इस खाद में ये है कि आपके बेड पे ज़्यादातर खाद नहीं रहता, लगभग नब्बे परसेंट नालियों में ही रहता है। तो अगर पाँच दस परसेंट ऊपर बेड पे भी रहता है उससे कोई भी फर्क नहीं है, लेकिन उल्टा सीधा हम जब खाद देते हैं उससे काफ़ी ज़्यादा हमें नुकसान देखने को मिलता है। अब इस तरीके से हम जैसे नालियों में ये खाद पहुंच गया तो ये केवल नालियों में ही है, और जब इसमें हम पानी देंगे तो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स घुल के या वाटर में मिल के पूरी तरह आपकी जड़ों में पहुंच जाएंगे और अच्छी पौधा ग्रोथ करेगा। अब आप देख रहे हो बेड पे एक भी खाद आपको देखने को नहीं मिलेगा, और यही हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है कि जो हम 10 किलो बीघे का खाद देते हैं वो पूरा की पूरा नालियों में ही जाता है। और आप नीचे कमेंट में बता सकते हो आप किस तरीके से खाद देते हो और आपको रिजल्ट कैसे आते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।